हेलो फ्रेंड्स आज हम जानेंगे इस वीडियो में कि अपना जो जीमेल अकाउंट रहता है वो किस तरह डियक्टिवेट कर सकें या फिर डिलीट कर सकें उससे पहले हमें जीमेल एप खोलना होगा अपना जीमेल एप खोलिए और जैसी एप खोलिया कुछ इस तरह का इंटरफेस आगा जो आपे लेफ्ट एंड साइट पर थी टैप बटन है वहाँ पर टैप बटन करिए और लास्ट में ऑप्शन आता है हेल्प एंड फीडवेग का तो से आप टैप करिए टैप करते ही कु आपके मोबाइल में हैं उसे कैसे रिमूफ करें या फिर जो मैसेज आपके डिलीट हो चुके हैं उसे रिकवरी कैसे फिलाल तो हमें अपना अकाउंट डिलीट करना है डिलीट यूर गूगल अकाउंट तो उससे पहले हमें अपने मैनेज अकाउंट में जाना पड़ेगा तो हमें आपस आकर राइट हैंड साइट पे टैप करना है और गूगल अकाउंट पे जाना है गूगल अकाउंट पे जाते ही यहाँ पे और कुछ इस तरह का ओपिन होगा तो सिंपली सा हमें स्क्रॉल करके डाटा एंड प्राइबसी पे जाना है फिर हमें कुछ इस तरह नीचे को स्क्रॉल करना है और सबसे लास्ट में दिया हुआ होगा डिलीट यूर गूगल अकाउंट तो हम इस इस तरह का इंटरफेस होगा और फेंटरफेस में हमें सिंपली सा आपना पासवर्ड डालना है जो किस आईडी का पासवर्ड है मैं यहां पर डाल देता हूं डालने के बाद आगे का प्रोसेसिंग होगा जो टीपी आ है वो हमने यहां पर टीपी टाइप कर दिया है अब यह सिंप्ली सा नेक्स्ट कर देना है नेक्स्ट करते ही हमारा जो अकाउंट होगा फाइनले डियक्टिवेट हो जाएगा और टीपी के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा जो कि हमें सिंप्ली सा लास्ट में आते ही लास्ट में ओप्शन दिया होगा यस आई वांट टू पर्मेनेटली डिलीट इस गूगल अकाउंट एंड वालेट्स डाटा यानि कि इसमें जो भी डाटा होगा जो भी आ फाइनली मेरा जो डाटा था जो भी था मेरा गूगल अकाउंट डिलीट हो चुका है यहां पर सकते हैं यूर गूगल अकाउंट और अल इस डाटा है वी डिलेटेट थेंक यू